तेरह साल बाद इंडिया में परफॉर्म करेगा rock band Backstreet Boys. Pathaan के हिंदी वर्जन ने 500 करोड़ की कमाई कर डाली और अक्षय कुमार ने किस चीज में बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड, इन सब पर बात होगी आज के Cinema Show में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। Tom Hardy की फिल्म Venom 3 का प्री प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। टॉम ने खुद इस बात को कंफर्म किया है। उन्होंने वेनम 1 के कुछ डिलीटेड सीन्स को शेयर करते हुए Venom 3 की अनाउंसमेंट की है। ये वेनम फ्रेंचाइजी की आखिरी फिल्म होगी और जल्द ही इसकी शूटिंग शुरू हो जाएगी। Backstreet Boys 13 साल बाद इंडिया में परफॉर्म करने वाले हैं। इस अमेरिकन बैंड की इंडिया में तगड़ी फैन फॉलोइंग है। इस साल बैंड के 30 साल पूरे हो रहे हैं। 4 और 5 मई को इनके शो मुंबई और दिल्ली में होंगे। रानी मुखर्जी की फिल्म Mrs Chatterjee versus Norway का ट्रेलर आ गया है। रानी लंबे समय बाद बड़े पर्दे पर वापसी करने जा रही है। अशीमा चब्बर के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म की कहानी एक मां की है जिसके दो बच्चों को नॉर्वे की सरकार छीन लेती है। इसके बाद मिसेस चैटर्जी अपने बच्चों को वापस पाने के लिए क्या-क्या करती है, यही इसमें दिखाया जाएगा। मूवी 17 मार्च को रिलीज होगी। अक्षय कुमार इन दिनों अपनी फिल्म सेल्फी का धड़ल्ले से प्रमोशन कर रहे हैं। इसी प्रमोशनल इवेंट में अक्षय ने गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। अक्षय कुमार 3 मिनट में सबसे ज्यादा सेल्फी लेने वाले व्यक्ति बन गए हैं। उन्होंने 3 मिनट में एक सौ चौरासी सेल्फीज लिए। Shahrukh Khan की Pathaan ने 29वें दिन बॉक्स ऑफिस पर 1 करोड़ 9 लाख रुपए की कमाई कर डाली है। इसका डोमेस्टिक कलेक्शन 518 करोड़ 6 लाख रुपए हो गया है। Pathaan पहली हिंदी फिल्म बन गई है जिसके हिंदी वर्जन ने इतनी कमाई की है। इंडस्ट्री ट्रैकर वेबसाइट सैकनिल्क के मुताबिक Pathaan का ओवरऑल कलेक्शन 1005 करोड़ रुपए हो गया है। इस पर बात करते हुए डायरेक्टर Siddharth आनंद ने कहा, मैं बहुत खुश हूं कि फिल्म पूरी दुनिया को पसंद आ रही है। इसने इतिहास बना दिया है। जब हमने फिल्म की शुरुआत की तो हमें पता था कि हम बढ़िया कमाई करेंगे, लेकिन मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि इसका सिर्फ हिंदी वर्जन ही 500 करोड़ पार कर जाएगा। इसका इतना सक्सेसफुल होना मेरे लिए एक इंस्पिरेशन है। टाइगर श्रॉफ, कृति सैनन और अमिताभ बच्चन की फिल्म गणपत पार्ट 1 की रिलीज डेट आ गई है। इसके फर्स्ट लुक के साथ मेकर्स ने अनाउंस किया कि ये फिल्म 20 अक्टूबर को थिएटर्स में उतारी जाएगी, लेकिन इसके फर्स्ट लुक टीजर से फैंस ने महीन गलती ढूंढ ली है। दरअसल अनाउंसमेंट वीडियो में बताया गया कि ये फिल्म हिंदी के साथ साथ तेलुगु, तमिल, मलयालम और कन्नड़ा भाषा में भी रिलीज होगी। इसमें मलयालम की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, जिसे लोगों ने करेक्ट करने की सलाह दे डाली। तेलुगु एक्टर Nani की अपकमिंग फिल्म Dasara से उनका फर्स्ट लुक आ गया है, जिसमें वो अपनी मूछों को छूते दिख रहे हैं। ये फिल्म एक गांव की कहानी है जिसके आसपास कोयले की खदानें हैं। मूवी 30 मार्च को रिलीज होगी। एक्टर रामचरण अमेरिका के popular chat show Good Morning America 3 में नजर आने वाले हैं। शो में उन्होंने अपनी फिल्म RRR पर और उसकी मेकिंग पर बात की। उन्होंने अपने गाने नाटू नाटू को मिले पॉपुलैरिटी और उसके बनने पर भी बात की है। Ram ने कहा, ये इंडियन सिनेमा को एक ट्रिब्यूट है। ये पहली बार हुआ है जब गोल्डन ग्लोब्स, एकेडमी अवार्ड्स और दूसरे क्रिटिक्स अवार्ड्स ने हमें पहचाना है। ये सिर्फ RRR नहीं बल्कि पूरी इंडियन सिनेमा है।
इंडिया के टेक्नीशियंस हैं जिन्हें ये सम्मान मिला है। Ayushmann Khurrana recently film an action hero में नजर आए थे। अब खबर है कि वो इस साल के जी सिनी अवार्ड्स को होस्ट करेंगे। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने शो को होस्ट करने का ऑफर एक्सेप्ट कर लिया है। तमिल एक्टर Vishal कृष्णा की अपकमिंग फिल्म Mark Antony के सेट पर एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। दरअसल एक एक्शन सीक्वेंस की शूटिंग के दौरान एक ट्रक अनियंत्रित हो गया। अच्छी बात यह रही कि इस हादसे में किसी को चोट नहीं आई। मेकर्स ने बताया कि टेक्निकल गड़बड़ियों की वजह से यह हादसा हुआ। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। तू झूठी मैं मक्कार के प्रमोशन के दौरान Ranbir Kapoor ने Shahrukh की फिल्म Pathaan पर बात की। प्रेस मीट के दौरान जब किसी ने रणबीर से बॉलीवुड के बैड फेस पर सवाल किया तो रणबीर ने उनको बीच में ही रोकते हुए कहा कि आप क्या बात कर रहे हैं, Pathaan का कलेक्शन नहीं देखा आपने? रणबीर के इस सैवेज रिप्लाई का वीडियो वायरल हो रहा है। बीते दिनों Javed Akhtar का एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें वो पाकिस्तान के एक इवेंट में थे। उन्होंने 26/11 हादसे को लेकर भी बात कही थी। अब उनकी इस बात पर पाकिस्तानी कलाकार भड़क गए हैं। एक्ट्रेस शाबूर अली ने इंस्टा पर लंबा चौड़ा पोस्ट लिखकर कहा कि कोई अपने घर में आकर बेइज्जती करके चला जा रहा है और अपने लोग तालियां बजा रहे हैं। ऐसे ही एक्टर शान शाहिद ने भी कहा कि जावेद साहब पाकिस्तान को मुंबई अटैक के पीछे बता रहे हैं, अपने देश में हुए गुजरात दंगों पर वो क्यों नहीं बोलते। इनके अलावा भी कई सितारे हैं जिन्होंने Javed Akhtar के बयान से आपत्ति जताई है। जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म RRR को यूएस में री रिलीज किया जाएगा। ये फिल्म 3 मार्च को यूएस के थिएटर्स में लगाई जाएगी। वेरिएंस फिल्म्स ने अनाउंस किया कि ये फिल्म यूएस के 200 थिएटर्स में उतारी जाएगी। अक्षय कुमार, परेश रावल और सुनील शेट्टी की फिल्म हेरा फेरी 3 पर काम शुरू हो चुका है। अब खबर है कि इसके बाद अक्षय वेलकम 3 पर भी काम चालू करेंगे। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक वेलकम के तीसरे पार्ट में अक्षय के साथ संजय दत्त और अरशद वारसी भी नजर आ सकते हैं। हालांकि इसे लेकर कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक नहीं की गई है। यामी गौतम और सनी कौशल की फिल्म चोर निकल के भागा डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज की जाएगी। फिल्म को 24 मार्च से नेटफ्लिक्स पर देखा जा सकेगा। अजय सिंह के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म की कहानी प्लेन हाईजैक पर आधारित होगी। फिल्म मेकर वेणु श्रीराम की फिल्म आइकॉन कई दिनों से चर्चा में है। पहले इस फिल्म में अल्लू अर्जुन नजर आने वाले थे, मगर बताया जा रहा है कि अल्लू ने इस प्रोजेक्ट से हाथ खींच लिया है। ट्रैक टॉलीवुड की रिपोर्ट के मुताबिक अब इस फिल्म में एक्टर Nani को कास्ट किया जाएगा। दिल राजू के प्रोडक्शन में बनने वाली इस फिल्म में कृति शेट्टी लीड रोल प्ले करेंगी। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। आपके लिए इन खबरों को लिखा है हमारी साथी मेघना ने। अब मुलाकात होगी कल नए एपिसोड में नई खबरों के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। शुक्रिया।